हलो दोस्तो एजुकेशन काड़ा चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है और ये वीडियो आपको फिर से एक नए अपडेट पढ़ाही तुहर द्वार से संबंधित के लिए बनाया जा रहा है और इस वीडियो में हम देखेंगे या वीडियो जो है उन सक्षकों के लिए ह जो विपरीद परिस्तिती में लगातार आनलाइन क्लास ले रहे हैं ऐसे सक्षकों को अब पुरिस्कृत करने की बारी है तो उसके लिए आपको यहाँ पर करना होगा आनलाइन क्लास और आपके क्लास में कितने बच्चे शामिल हुए हैं उसकी एंट्री तो देखते हैं उ पासवर्ड अपना आप एंट्री करें और लॉग इन करें जैसे ही आप लॉग इन कर लेते हैं यह होमपे जाता है सक्षक की रूप में आप इसमें चले जाए और देखिए पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पढ़ाई दौन द्वार के अंतरगत गतवीधी की इंट्री और सिच्छक शंबंदी विवरण यह हमने देखा था और अभी आप देख रहे हैं कि यहाप एक नया आप्सन आ गया है आनलाइन क्लास का विवरण तो आपको यहीं पर आनलाइन क्लास के विवरण में ही अब तक कुल आनलाइन क्लास आपने कितना लिया है इसको आपको कुल बच्छों के संख्या आपको यहाँ पर लिखनी है और इसको फाइनल सब्रभरण कर देना है जब आप यहाँ पर आनलाइन क्लास और बच्चों की संख्या सब्रभरण कर देंगे तो यह डाटा जो है कि हमारे उच्छ अधिकारियों के पास पहुच जाएगा और जदी आप उस क्राइटेरिया में आते हैं तो आपको निश्टरूप से पुरुष्कृत किया जाएगा आपको आनलाइन सर्टिफिकेट भी प्रदान किया जाएगा तो अभी हम देखते हैं कि कैसे हम जाने कि आनलाइन क्लास की कुल संक्या हमने कितना अब तक किया है और बच्चे कितने शामिल हुए हैं इसको हम कैसे जानेंगे तो इसके लिए आप जाएए मेनु में मेनु में जाकर सिक्षक के कारे में सिक्षक के कारे में जाने के बाद सिक्षक डैस्बोर्ड में आप जाएए और डैस्बोर्ड में आप देखेंगे यहां पर यह देखिए online class तो कितने आप online class लिए हैं वो दिखाई दे रहे हैं आपको यहां पर आप जो है उसको देख सकते हैं फिर से और बच्चों के संख्या आप यहां से प्राप्त कर सकते हैं इसको आप total कर लीजिए और इसको online class का भीवरण इसमें जो है simply आप भर दीजिए कितने कितने बच्चों ने आपके class में शामिल हुए हैं और final submit कर दीजिए तो इस प्रकार इस process को आप कीजिए और यदि आपने मेहनत किया है तो निश्यत रूप से आपको प्रुस्कृत किया जाएगा तो दोस्तों यदि वी काड़ा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएं जिससे आपको ऐसी जानकारी वाली वीडियो जो है मिलती रहेगी धन्यवाल